कि असलाम अलेकुम दोस्तों कि यह वीडियो का मकसद है इसका जो कंप्यूटर ट्रेनिंग कंप्यूटर काई से काम करता है और इसमें कुन कुन से पार्ट्स यह जल्दी खराब होते है अज इसके बारे मैं आप लोगों को तफसीर से बताऊंगा यह निसान मेक्सीमा 98-2003 का इसी यह है इसमें कुन कुन से पार्ट्स डेमेज होते है और यह आई सी क्या काम करता है कुन सा आई सी क्या काम करता है यह सबसे पहले मैं आप बताऊंगा यह जो आई सी है यह इगनिश्यम वायल का है आई सी है इगनिश्यम वायल निसान का अक्सार यह फार्ट आता है कि आप अगर इसम नए इगनिश्यम वायल फिक्स करते हैं तो यह शाट होके काट जाता है यह बेलकुल काम नहीं करता है एगनिश्यम कोईल तो यह इगनिश्यम कोईल को कंट्रोल करता है यह चे सालेंडर है और यह सीक्स कोईल को कंट्रोल करते हैं छे कोईल को यह चीब फर एक्जमपल यह इगनिश्यम कोईल है इसके तीम वाइर है एक है भी पाजेट यो एक है ग्राउंड और एक है सीगनल वाइड सीधा यह चिप में जाता है अगर एक कोई कोई नया डाल के भी काम नहीं करता है तो यह दो इसको पाउर और ग्राउंड को चेक करने के बाद यह वाइर को ट्रेस करने के बाद सब से पहले हैं इसको Trace करने के बाद यह चीप को Change किया जाता है जब यह वायर सही होगा तो यह चीप 100% खराब होता है अगर वायर भी चाहिए इक वायल भी चाहिए में पावर ग्राउन पी चाहिए तो यह चीप का अंदर फाल्ट आता है तो ये बहुत असानी से चेक किया जाता है और ये गाड़ी का बहुत यानि कामन फेलियर है इसका बहुत जल्दे खराब होने वाला पाल्ट से है तो अगर आपके पस कोई आईसे मसला है तो आप सिर्फ इस आईसी को चेंज करें पूरे इस आईसी को चेंज करने की जरूरत नहीं है दूसरे नमबर पर है फिवल इंजेक्टर ये दो चीजे मेन है सोर्य इसमें ये दो चीजे मेन है एक ये अगनिक्श्यम कोईल का इसका तो मैंने आपको बता दिया दूसरे जो है की तेर वियक्टर का तीनिक्टर ये छिप कांडूर करता है की इसका अदर के शेल ये चीज़िक कांडोर करता है उसका अदर Колलोट लागे होता है एक चीप का अंदर तीन मोस्पेट है, ये तिन इंजेक्टर को कांट्रोल करते हैं, और ये भी तिन इंजेक्टर को कांट्रोल करते हैं, अभी फर एक्जमपल, अगर कोई इंजेक्टर काम नहीं कर रहा है, तो इंजेक्टर के दो वायर है, एक माता है पाजेटू, एक नेगेटू, नेगेटू जो आता है, वो सीदाई मास्टेट से आता है, और पोजिटिव फ्यूज से, अगर इसमें सिगनल नहीं आ रहा है, तो सबसे पहले वायर को ट्रेस करके, बिट्विन इंजेक्टर वो चिप, इसमें तीन मास्टेट है, इसको ट्रेस करके, अगर वायर साई है, तो इसको चेंज करना चा है, अगर चेंजेक्टर में कोई इंजेक्टर काम नहीं कर रहा है, तो सबसे पहले इंजेक्टर को चेक करें, उसके बाद वायर को, लास्ट में ये चीप का अप्शन, ये जियादा खराब होते हैं, ये दो पार्ट्स, इंजेक्टर के और इगनिशलम को आइल के, इसके माद जो आते हैं, ये केपेसेटर, ये खराब ज्यादा नहीं होते हैं, लेकिन मालूमात के लिए अप लोगों की साथ शेयर करता हूँ, ये छे कोईल हैं, छे इंजेक्टर हैं, तो ये इसके केपेसेटर हैं, के अब कब शार्ट होते हैं, ये ये हर एक केपेसेटर, एक इंजेक्टर का रिस्पानसिबल होता है, तो ये इंजेक्टर के अपेसेटर है, लेकिन इसमें जो फाल्टें औना होने के बराबर है, ये का भी खराब नहीं होते हैं तीसरा जो इसमें ज्यादा फार्ट आता है वो है आइडल एर वाल्यू तो गारी को स्टार्ट करने के बाद जब भूद भूद बाद हो जाता है निसान गाड़ियों में अक्सर एस्टी ए फाइफ जिरो नाइफ यह इस चीप का नंबर है यह बहुत ज्यादा खराब होता है यह जब गाड़ियां स्टार्ट करेते हैं उसके फौरां बाद बाद हो जाते हैं तो इस चीप के अंदर मसला आता है तिसरे इसका जो है पावर्चीप है पावर्चीप जो पूरे बाट को पावर सुप्लाई देते हैं पाँच वोल्ट फाइफ वोल्ट का है हो चीप है एक मोस्फेट टाइप रांसिस्टर होता है इस इसा है कि एक मोस्फेट पावर्च वोल्ट का इस में घ्राउड है तो इसमें पावर्च वोल्ट का बाहर निकलेगा यह मोस्फेट सरह आए यह इस है यह इसके के प्रेसेटर है फिल्डर के प्रेसेटर यह भी ज्यादा खराब होते हैं लीक होते हैं और भाग यह जो है इसका मेंचीब है यह जल्दी खराब नहीं होते हैं तो दोस्तों आज मिने आपको बताया जो पार्स एस्यईउ के अंदर वह सीर्फ ज्यादा खराब होते हैं बगहा कि जो पार्स है यह कोई हमें यह कोई स्रापश कर्णूर करता है Kollegin उसमें जियदा फाल्ट नहीं आता है, सिर्फ ये कुछ पार्ट से, जो ECU के डिमेज होते हैं, तेंक्यू दोस्तों.